अध्याय तीन। शिक्षा, आज की आवश्यकता। शिक्षा न केवल मनुष्य के जीवन के लिए महत्वपूर्ण है, बल्कि देश के विकास में भी सहायक है। किसी भी समाज की प्रगति के लिए शिक्षा एक ज़रिया है। हमें इस बात पर प्रसन्नता भी होती है कि हमारी सरकार हर प्रकार से शिक्षा को बढ़ावा देने का संपूर्ण प्रयास कर रही है। पाँच साल से पंद्रह साल तक की आयु वाले बच्चों के लिए सरकार ने शिक्षा को अनिवार्य कर दिया है। ऐसा नहीं है कि आज के समय में ही विद्यालयी शिक्षा आगे बढ़ी है। अतीत में भारत में भी गुरुकुल स्थापित किए जाते थे, जहाँ विद्यार्थियों को पढ़ाया जाता था। तक्षशिला विद्यालय प्राचीन भारतीय समाज की देन है। वेदों का ज्ञान, उपनिषदों का पठन सब शिक्षा के ही उदाहरण हैं। हमारी सरकार निम्न वर्ग के लोगों के बच्चों को शिक्षा देने के लिए बहुत कुछ आर्थिक सहायता प्रदान कर रही है। प्राथमिक, प्राइमरी कक्षाओं तक विद्यार्थियों को निःशुल्क पढ़ाया जा रहा है। उन्हें सरकार की ओर से वर्दी तथा किताबें मुफ़्त में दी जाती हैं। हर तरह से यही कोशिश की जा रही है कि निम्न एवं मजदूर वर्ग के बच्चों को शिक्षा अनिवार्य रूप से मिले। अच्छे से अच्छे विद्यालयों में भी आर्थिक रूप से कमज़ोर ईडब्ल्यूएस लोगों के बच्चों के दाखिले के लिए सीटें आरक्षित की जाती हैं। बढ़िया से बढ़िया स्कूल भी ऐसे बच्चों को दाखिला देता है। जो विद्यालय इस नियम का पालन नहीं करते, उनके विरुद्ध कार्यवाही की जाती है। इससे निम्न वर्ग के लोगों के बच्चों को अत्यंत बढ़ावा मिल रहा है। आज से कुछ समय पहले सरकारी विद्यालयों में शिक्षा का स्तर सही नहीं था, मगर अब सरकार इन सरकारी विद्यालयों के स्तर में सुधार लाने का संपूर्ण प्रयास कर रही है। पढ़ाई में कमज़ोर बच्चों के लिए गर्मी की छुट्टियों में भी कक्षाएँ चलाई गईं। अभिभावक शिक्षक सभा भी आयोजित की जाती है, जिससे अध्यापक गण छात्रों के विषय में उनके माता-पिता से बात कर सकें। देश के अविकसित क्षेत्रों में सरकार द्वारा बहुत से शैक्षिक जागरूकता अभियान चलाए जा रहे हैं। इसका एक उदाहरण सर्व शिक्षा अभियान है। सर्वोदय विद्यालय तथा प्रतिभा विकास विद्यालयों को बढ़ावा दिया जा रहा है। देश में शिक्षा प्रणाली के स्तर को बढ़ावा देने के लिए हम सबका योगदान अत्यावश्यक है। स्कूल और कॉलेज प्राधिकरणों द्वारा अपने छात्रों में रुचि और जिज्ञासा को बढ़ावा देने के लिए शिक्षा के कुछ मुख्य उद्देश्यों को निर्धारित करना बहुत आवश्यक है।
उन्हें शुल्क संरचना पर विचार करके शिक्षा शुल्क में कमी करनी चाहिए। कई बार शिक्षा शुल्क की अधिकता विद्यार्थियों की शिक्षा में बाधा बन जाती है और वे अपनी पढ़ाई जारी नहीं रख पाते। लोगों के बीच में समानता लाने एवं सभी के वैयक्तिक विकास के लिए हमारा यह कर्तव्य है कि सभी के लिए शिक्षा की सुविधा में संतुलन बनाना होगा। शिक्षा का सबसे बड़ा लाभ यह होता है कि आसपास की नकारात्मक वस्तुओं में हस्तक्षेप करके उन्हें सकारात्मकता में बदल सकती है। एक शिक्षित व्यक्ति निर्णय लेने की क्षमता रखता है। एक शिक्षित व्यक्ति अच्छी नौकरी पाकर परिवार का गुजारा चला सकता है। एक शिक्षित व्यक्ति अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर संबंध स्थापित करने में सक्षम होता है। हमारे देश में अनेक शिक्षाविद हुए हैं, जिनमें भूतपूर्व राष्ट्रपति डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन प्रमुख थे। उन्होंने शिक्षा और शिक्षकों को इतना बढ़ावा दिया कि उनका जन्मदिन 5 सितंबर शिक्षक दिवस बन गया। हम सब भारतवासी उस महान आत्मा के सदैव आभारी रहेंगे, जिन्होंने शिक्षा को बढ़ावा दिया। एक ने एक को पढ़ाना है, इस नीति को अपनाना है, भारतवासियों को साक्षर बनाना है, ज्ञान का दीपक जलाना है।